हेलो माई यूटब फैमली आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल बाइक विल में तो दोस्तों आज हम लोग आएवे हैं रॉयन फिल के शोरूम का जो नाम है वो है श्री शर्मती इंटरप्राइज़ जो की ग्रीडी जारकंड में है फुल डीटेल और इसका कॉंटाक नमबर जो शोरूम का है वो आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो आज मैं आपके लेकर आए हूँ 2024 की रॉयन फिल हंडर 350 का फुल फाइन डीटेल वीडियो यहाँ पर यह दो वीरेंट प्रेजन है पहरा नमबर पर जो वीरेंट है वो है इसका मीड वेरेंट इसका ओफिशल नेम है डेपर वाइट कलर जो की प्योर वेरेंट है और दुसरे निमें पर हमारे पास है Top of the Line Hunter का सबसे Top variant जो की है Rebel variant जो की Black Color Silver Finish के साथ है यहाँ पर आपको जो Rebel variant उसमें भी 3 Color Options मिल जाते हैं Red, Blue and Black और Dapper में आपको 2 Color Variants मिल जाते हैं White and Gray यहाँ पर एक और variant है जो की इसका Base variant है जो की फिलाल अभी यहाँ पर प्रेज़ेंट नहीं है जिसका Officially Name है Factory Retro Variant यहाँ पर आपको उस variant के लिए पे करने पड़ेंगे मातर 1,50,000 और जो उसका 100 प्राइस है वो है 1,76,000 तो सबसे cheapest and best motorcycle हो सकती है के तरफ आने वाली क्योंकि वो रेट्रो लुक के साथ आती है और बहुत ही अमीजिंग लगती है वागी यह दो वीरेंट as compared to similar ही लगते है color wide difference है price में भी difference है दोनों के बीच में तो आज में यह तीनों ही वीरेंट का आपको full fine in detail video provide करने वाला हूँ explain करने वाला हूँ कि क्या कुछ आपको documents लाने होंगे showroom में कितने down payment में आप यह bike ले जा सकते हो bank rate interest आपको कितना pay लगने वाला है और इसका जो loan paid months है मैंने five categories में बांद के रखा है आप सब के लिए जिससे आपको easy हो कि अगर आपको जो भी budget हो उस हिसाब से आप 12 months, 18 months, 24 months, 13 months और 36 months के हिसाब से आप pay कर सको तो यहाँ पर मैं यह तीनों ही variant का आपको rate of interest बताऊँगा down payment बताऊँगा और month में कितना pay करना है वो तो हो सकता है वीडियो थोड़ा सा आपको लेंदी लगे तो एक request है अगर आपको अच्छे से समझना है तो आप एक copy or pain लेके बैठ सकते हो जिससे आप लिख भी सकोगे कि मैं क्या बोल रहा हूँ और आपको समझ में भी आएगा तो चलिए बिन टाइम वेस्ट की वीडियो कर लेते हैं शुरू तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके rebel variant जो किसका top variant है इस बाइक के लिए आपको on road पे करना पड़ेगा तो लैक टू थाउजन इस बाइक का एक शुरूम प्रास स्टाट होता है क्योंकि यह registration में काम आता है उसके बाद बात कर लेते हैं डाउन पेमेंट तो यहां पर जितने भी bikes आप देख रहे हो तीनो विरेंट्स यह तीनो विरेंट्स वन लाक के प्लस के ही है तो यहां पर मैं एक minimum down payment के हिसाब से चलू तो 50,000 अगर आप पे करते हो तो आपके लिए जो EMI है वो थोड़ा सा कम हो जाएगा तो यहां पर आप तीनो विरेंट्स के हिसाब से आपको पे करना पड़ेगा तो यहां पर अगर आप रेवल विरेंट्स लेते हो तो 12th मन्त मतलब एक साल के लिए आपको हर मन्त पे करने पड़ेंगे 12,605 रूपीज अगर आप 18 मन्स का लेते हो तो आपको हर मन्त पे करने पड़ेंगे 8,605 रूपीज वहीं अगर आप 24 मन्स का लेते हो तो आपको पे करने पड़ेंगे 6,607 रूपीज और 30 मन्स का लोगे तो 5,410 रूपीज और 36 मन्स का लोगे तो 4,613 रूपीज तो ये हो गया टॉप वेरियंट जो कि इसका रेबल वेरियंट है अब बात कर लेते हैं इसके मिड वेरियंट जो कि डैपर वेरियंट है इसमें आपको दो कल आप्शन मिल जाते हैं इस बाइक का एक्शोरूम प्राइस टोड होता है 1,69,900 और उन्रोड प्राइस इस बाइक का आपको पड़ जाएगा 1,98,877 रूपीज के आसपास बात कर लिए अगर ये बाइक आप लेते हो 50,000 डाउन पेमेंट करके तो आपको एक साल के लिए अगर आप लोगे इमाई अगर आप चलाना चाहते हो तो उसके लिए आपको पे करने पड़ेंगे पर मन्थ 12,190 रूपीज 18 मन्थ के लिए आपको पे करने पड़ेंगे 8,273 रूपीज 24 मन्थ के लिए आपको पे करने पड़ेंगे 6,352 रूपीज 30 months के लिए आपको pay करने पड़ेंगे 5,201 रूपीज और 36 months के लिए आपको pay करने पड़ेंगे 4,435 रूपीज तो ये हो गया इसका mid variant अब बात कर लेते हैं सबसे base variant के pricing के बारे में गाईज तो इस bike का जो नाम है वो है factory retro इसमें आपको spoke wheels मिलते हैं सबसे पहले बात बता दो इसमें आपको alloy wheels नहीं मिलते हैं looks में बहुत changes है ये दोनों bike से meters में भी बहुत सारे changes रहते हैं इस bike का action price टोड़ता है 149,900 और on road के लिए आपको pay करने पड़ेंगे हमारे city greedy जारकेंड में 176,000 के only इसके 12 months की EMI के बारे में बात करू तो इसके लिए आपको pay करने पड़ेंगेません only Rs. 10,196 18 months के बादे मैं 18 months क अगर आप EMI लेते हो तो आपको Each month pay करने पड़ेंगे Rs. 6,960 24 months के विए आपको pay करने पड़ेंगे 5,344 30 months के लिए आपको pay करने पड़ेंगे 4,376 रुपीज और 36 मन्द के लिए आपको मात रुपे करने पड़ेंगे 3,732 रुपीज तो सबसे कम EMI जो बनने वाला है वो आपको बनने वाला 36 मन्द का बाकी आपके ओपर डिपेंड करता है आपके इंकम के ओपर डिपेंड करता है आप ये 5 ओ लोन प्रेंड मन्स में से कोई भी आप अपने हिसाब से यूज कर सकते हो बाकी जो rate of interest है वो मैंने 9.7 के हिसाब से आपको explain किया था हो सकता है कि अगर आप शोरूम जाओ तो वहाँ पर other banks या फिर other जो आपको loan प्रवाइड करें other company के तरप से वहाँ पर rate of interest कुछ और देखने के लिए मिले बड़ ज्यादा different नहीं होगा अगर होगा भी तो इसी लंसम में आपको सुनने के लिए मिल सकता है इसका price बाकी आपके income के हिसाब से आप लोग सोच लेना कौन सी bike आपको लेनी चाहिए यह कौन सी bike आपके लिए ज्यादा useful होगी और यह जो loan period month है कौन सा आप ले सकते हो documents के बारे में मैंने आपको बता दिया rate of interest के बारे में बता दिया down payment के बारे में बता दिया और मैंने आपको explain भी कर दिया कि loan period month में जो total 5 मैंने categories रही तो उसमें से आप कौन सा use कर सकते हो आपके budget के हिसाब से hopefully guys यह video आप सबके लिए useful हुआ होगा अगर यह video आप सबके लिए useful हुआ होगा तो ज़रू इस video को like करना, comment करना और channel पहली बार आयो तो channel को subscribe कर देना आज के लिए video बस इतना ही दोस्तो अब आपसे मिलते हैं next video में, तब के लिए bye and take care